So again, welcome to our channel Broken Quotes तो आज 4 अगस्ट 2022 है तो आज उत्रकंड लोग सेव आयोग की तरफ से एक important notification आया है about upper PCS mains exam के regarding तो जैसे कि आपको पता था कि mains exam 20 अगस्ट से 23 अगस्ट तक होने वाला था जिसके admit card 5 तारिक को release होने वाले थे तो उत्रकंड high court में एक read file की गई थी 434 जिसका आदेश आया था 2 अगस्ट 2022 को तो उसी के respect में UKPSC ने इस exam को postpone किया है और next date यहाँ पर declare किये 434 में पारित आदेश 2 अगस्ट 2022 के आलोख में अभ्यर्थियों के प्रकरणाओं में तो उनकी सुनवाई में जो समय लगा तो उसको देखते हुए कि उन students को भी equal time मिले तो उसके दिर्श्टिकत मुख्य परिक्षा हेतु निर्धारित उक्तांकित थियों को इस्थगित करते हुए प्रश्टिकत परिक्षा दिनांक 14-17 अक्टूबर 2022 तक आयुजित की जाएगी तो ये एक provisional date है 14-17 अक्टूबर 2022 तो UPSC के दोवारा नए students की list से जारी की गई थी जिसमें agriculture वारे students eligible थे तो उनको भी मौका मिला है अगर exam 20-23 अकस्तम होता तो उनको शायद इतना time नहीं मिल पाता और maybe वो qualify भी नहीं कर पाते लेकिन अब जो है उनको लगबग 2 महिने का time यहां से मिलता है क्योंकि सभी साथ subject को 2 महिने में, 2 महिने में त्यार कर पाना बहुत ही मतलब challenging task है एक subject को at least अगर आपको दिन रात महिनत करके भी पढ़ना है तो 15-20 दिन एक subject को complete करने में लगते हैं तो I think यह आयो को एक अच्छा decision है जो उन्होंने 2 महिने का extra time उन students को दिया और 20 students को यह 2 महिने का time मिला है जिसमें वो अपनी preparation अच्छे से कर पाएंगे और exam में अच्छा perform कर पाएंगे अगर यह वीडियो आपको informative लगा हो तो आप हमारी चैनल को like, share और subscribe कर सकते हैं मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए good bye